अलो चो कैसे हो आप सब लोग आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे मैं दिने श्यादव वेलकम करता हूँ आपका एसल के इस ओनलाइन प्लेटफोर्म पर जहां पर हम लोग पढ़ रहे थे 11th क्लास का इक प्यारा सच चेप्टर जिसका नाम था उस्मा गतिकी हमने लेक्चर वन लेक्चर टू कंप्लीट कर लिया था लेक्चर टू में लास्ट टाइम मैंने रिवाइज किया था उस्मा धार क serum के बारें मतल warfare उस्मा धारिता के बारें बात किती इसको मैं डारेक्ट सी अहों करें अधान करें था में प्लाकर कोmyजर क्या था ऐक तो हमने मेजर किया था कहां पर नियत आईतन पर और एक हमने इसको मेजर किया था नियत दाब पर कहा मेजर किया था नियत दाब पर आप कौन-कौन बताएगा कि सर नियत दाब पर जब हमार पास उसमा धारिता आती थी मोलर उसमा धारिता आती थी तो उसको तो हम लोग क्या बोलते थे CP बोलते थे और नियत आयतन पर जब होती थी तो उसको हम लोग क्या बोलने लग गए थे CV बोलने लग गए थे तो ज़रा मैं इसको यहाँ पर लिख भी देता हूँ कि जब भी हमारे पास आयतन नियत होगा तो CM आपका क्या बन जाएगा तब आपका CM बन जाएगा CV और जब आपका दाब नियत होगा तो यहाँ पर आपके पास जो CM होगा वो क्या बन जाएगा आपका वो बन जाएगा CP बन जाएगा बताइए यहाँ से आपने उस्मा के लिए formula भी एक लिक दिया था उस्मा के लिए formula क्या लिखा था क्यूं आप कहा देख रहे हो आईतन नियत है तो v पर देख रहे हो तो यहांपर क्या जागा Qv हो जाएगा is equal to ncv delta t हो जाएगा क्या बताएगे यहाँपर क्या बन जाएगा यहाँपर हम लुग बोलेंगे सर नियत आईतन पर तो जो उस्मा में परिवर्तन होगा वो भी कहा होगा नियत सोरी नियत दाब पर ही होगा ओके तो चलो यहाँ पर जो नियत दाब है इसके लिए फॉर्मला क्या बन जाएगा एन सीपी डेल्टा टी बन जाएगा क्या बताइए आपने ये कहानी पहले वाले लक्षर में बात क करेंगे जो आपके पास सीपी और सीवी बनाना ये अलग लग गैसे के लिए क्या होता है अलग अलग होता है अब इनकी कैलकुलेशन अपने को चेक करनी है तो कैलकुलेशन चेक करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा वो जरा देखिए तो अब हमें क्या करना है सीपी औ आपके लिए ले गाया हूं इस टेबलर फूम को फिल करना है जहाप आप उसे तीन वैल्यू याद रखने हैं बाकी पूरी टेबिल आपको याद रह जाएगी तो आई होप आप सब लोग उन तीन वैल्यू उसको एजीली याद रख लोगे तो चलिए हम लोग देखते हैं य Beginning लोग विए की पर्वालू हो टा ओ यडिसमी करते निचिर में अर्य जितनी वी अकृईग ऐसे हैं सारी एकानो की तू रहती है कि अध़ी वह में और सेहीलियू की वेल्यू होती है वह मेंसा किस फों में होती है एची की फों में रहती है और गन क्रिप्टॉन जिनोन यह स नहीं होती है, यह 3 R by 2, अगर बताओ, आपने CV की value calculate कर ली, तो इसके लिए क्या CP की value calculate कर सकते हो, क्या आप इसके लिए, बिल्कुल कर सकते हैं, कैसे करोगे, जरा उसको ध्यान से देखना, हम लोग बोलेंगे, कि सर, हमें पता है, CP minus CV किसके बराबर होता है, R के बराबर होता है, तो जरा बताओ, यहां से CP किसके बराबर होताएगा, CP बराबर होताएगा, R plus CV, मतलब CV में आप क्या add कर दो, R को add कर दो, आपके पास क्या आजाएगा, CP की value आजाएगी, तो 3 R by 2 में अगर मैं R को add करूँ, तो यह कितना बन जाएगा, 5 R by 2 बन जाएगा, तो आपने easily CP की value बता दी क्या, केवल आपको एक value ध्यान रखनी थी, और उसी के basis पे आपने क्या बता दिया, CP की value बता दी, बताओ, कर सकते हो इस काम को, अराम से कर सकते हो न, ठीक है, चलो, अब गामा के बारे में बात कर लेते हम लोग, गामा क्या होता है, CP बटे, CV तो होत होता है, आर से, आर कैंसिल आउट हो जाएगा, एक बार लिखके देखना, अगर नहीं समझ पारे हो तो, तो यहां पर क्या बच जाएगा मिर पास, यह मिर पास बच जाएगा, 5 by 2 बच जाएगा, बताइए, कोई दिक्कत यहां तक, यह लिखने में, हाँ, इसके अगर examples की बात करें, तो example क्या हो जाएगा, helium हो गया, organ हो गया, क्रिप्टोन हो जाएगा, और भी जो हमार पास अक्रिय कैसे हो, सारे कैसे होती है, monoatomic होती है, एक अनुक कैसे होती है, बताइए, क्या इनके लिए आप लिख सकते हो, कहां नहीं, बोल सर बिलकुल लिख सकते हैं, तो daily inhale करते हैं, मतलब अपने अंदर लेते हैं, oxygen gas, यादा है न, oxygen हो गया, nitrogen हो गया, hydrogen हो गया, यह सारे कैसे हैं, डिवनु की तो है, तो example भी हमें पता लग गया, इनके लिए जो CV की value होती है, वो होती है, 5R by 2, जो रहा बता हो, अगर यह 5R by 2 हुआ, तो यह कितना हो जाए गामा इसको, 7R by 2 को divide कर दो किसे, 5R by 2 से, R से R चला जाएगा, 2 से 2 चला जाएगा, तो मिर पास क्या बचेगा, 7 by 5 बच जाएगा, बताए, sorry, 7 by, हाँ, 7 by 5 आपके पास बच जाएगा, तो यहाँ तक कोई दिक्कत आपको, कोई दिक्कत नहीं हो नहीं चाहिए, example क्या हो ज जाएगा, और भी बहुत सारे example हो जाएगे, कर सकते हो ना, easily, बिल्कुल कर सकते हैं, ठीक है, अब देखो, आपके पास है, बहु अनुक परमानू, polyatomic molecules, अब इनमें क्या होता है, आपके पास, आपके पास इनमें होगा, कि यहाँ पर आपके पास अनु क्या होंगे, 2 से जादा होंगे, अब जो यह दो से जादा अनु है, इनमें 2 परकार की संरचना है, संभव है, या तो रेखिय संरचना, मतलब एक ही लाइन में सारे के सारे अनु बन जाए, उनको हम लोग बोलते हैं, मतलब सारे के सारे अनु का अरेंजमेंट, जो व्यवस्ता है, कहां हो ज देखी रेंगे, तो यहां पर हमलोग दो केस के बारे में पढ़ेंगे, एक truck अपने पास होगा, रेखिय पर्माणू, या फिर रेखिय जामेती वाले पर्माणू, दूसरा होगा वामती पास यह तारे हे ना हो, तो लो बताओ, रेखिय पर्माणू, renewed हे जैसे ही होंगी क तो इसका मतलब यह हुआ, कि जो 2 earn north होते हैं, वो सारे के सारे कैसे होते हैं, रेखी होते हैं, तो same as it is बाते हो जाएंगी, रेखी के लिए बहु परमानुमी में, तो हमार पास CV कितना हो जाएगा, CV हो जाएगा, 5R by 2, यह हो जाएगा, 7R by 2, और आपके पास यह कितना हो जाएगा, 7 by 5 हो जाएगा, बताइए, कोई दिक्कत आपको यहाँ तक, मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, आगे अगर हम लोग बात करें, कि बहु परमानक में example क्या हो जाएगा, तो example हम H2, अभी-अभी आपने organic में पढ़ा होगा, इसी को, क्या होती है, इसके सनरचना, और यही तो होता है, carbon होता है, फिर triple bond होता है, फिर carbon होता है, और उसके आगे कोन लगाता है, एक hydrogen लगा होता है, एक hydrogen यहाँ पर लगा होता है, तो यह भी आपके पास सनरचना कैसी होती है यहां पर इसके लिए हम लोग बोलेंगे कि इसके लिए जो 2 o 3 r आड़ करना होता है तो बता कितना हो जाएगा गामा हो जाएगा घे यहां पर यह हुआ तो एक्जम्पल क्या हो जाएगा एक्जम्पल सबसे बच्छे एक्जम्पल CH4 हो जाएगा या फिर H2O gas हो जाएगी क्या हो जाएगी H2O gas पानी कैसा होता है वी सेप में होता है न यादर है सबको बहु परमाने विग भी है और रेखे भी नहीं है तो उसके लिए क्या हो जाएगा आएगी आपको CP और CV के question करने में हाँ तो अब हम लोग मेरी ख्याल से आप लोग को ये बात समझ में आ गई होगी अब हम लोग आगे चलते हैं थोड़ा सा आगे चलके हम लोग चेप्टर में आगे बढ़ते हैं चेप्टर में आगे हमारे पास क्या आएगा अब है हमारे अंदर जितनी परकार की उर्जाए है या पिर जो भी उसके अंदर उर्जा है वो मेरे पास क्या होगी उसकी आंत्रिक उर्जा होगी सपोच को जिस मारकर है इस मारकर के अंदर जितनी उर्जा होगी वो सारे के सारी मेरे लिए क्या होगी आंत्रिक उर्जा होगी अब वो गतिज उर्जा भी हो सकती है ठीक है नाबिकिय उर्जा भी हो सकते हैं जितनी आप उर्जा जान सकते हो ना और जितनी नहीं जानते हो उन सब को भी अगर मैं जोड़ दूँ तो सारी की सारी मिर पस क्या होगी आंत्रिक उर्जा के बराबर होगी तो अब जड़ा इदर आ जा इसको हम लोग represent भी करते हैं, इसको represent करने के हमारे पास होते हैं दो symbol, कौन-कौन से होते हैं, दोनों से आपको परिशान किया जा सकता है, तो उसके लिए तयार रहना, इसको हम एक तो represent करते हैं, किसे रिपरजेंट करते हैं, कैपिटल इ, या फिर इसको कभी-कभी हम लोग represent करते हैं, कैपिटल यू से भी represent करते हैं, किस से, कैपिटल यू से, तो दिक्कत मतले न, कहीं पर भी दोनों form में आपको लिखा हुआ मिल सकता है, अब चलो, इसकी परिभासा की बात कर लेते हैं ह हम लोग, तो परिभासा की बारे में हम लोग क्या बोलेंगे, किसी तंतर में निहित, सभी परकार की उर्जाओ का योग, क्या कहलाता है, आंतरिक उर्जा कहलाता है, तो मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ, पहला point क्या हो जाएगा हमार पास यहाँ पर, कि किसी तंतर में न निहित सभी परकार की, अब ये सभी परकार से मतलब है कि वहाँ पर जितनी परकार की उर्जाए हो सकती है न, वो सारी की सारी, परकार की उर्जाओ का योग, अब इन में से देखो भूस सारी उर्जाए है तो हमें पता भी नहीं होती और भूस सारी उर्जाए हमें जानते है बहुत सारी के बारे में तो हम लोग information है लेकिन अभी भी बहुत सारी उर्जाए ऐसी है जिनको हम लोग नहीं जानते तो उन सब को मैं जोड़ूँगा न तब जाके मिर पास क्या आएगी आंतरिक उर्जा आएगी तो सभी परकार की उर्जाओ का योग बताइए आप बता सक कोई विद्युचेतर रहा तो क्या उसकी वास्तिविक आंतरिकुर्जा बता सकते हो क्या आप चलो नहीं समझ मैं ठीक है तो सुनना इसको मैं बोल रहा हूं कि आपके पास एक ब्लॉक है क्या है जाध्यान से देखना आपके पास एक यह ब्लॉक है यहां पर लिख देता क्या है ब्लॉक है अगर इस ब्लॉक की मैं यह कूद की विडाएं क्या प्रदान कर रहा हूं यहां पर जयब उर्バイ कर रहा हूं जब भी आप आंत्री कुर्जा निकालो, तो जो भी आपका ब्लोक है या तंत्र है, वो हमेसा कहां होना चाहिए, विराम अवस्था में होना चाहिए, तो इसके कुछ conditions भी है, उनको ज़रा देख लो, conditions मैं लिख देता हूँ, हमारे पास जो पहली condition है, condition क्या है, कि जब भी हम लोग आंत्री कुर्जा निकालेंगे न, तो पहली condition तो ये है, कि तंत्र हमारे पास कहां होना चाहिए, विराम अवस्था में होना चाहिए, पहला point तो हो गया ये, अच्छा, अब बताइए, अगर हमारे पास तंत्र विराम अवस्था में हो गया, ये होना चाहिए दूसरी मैं बात करूं कि हमारे पास सपोच करो इस तंतर के पास में कोई विद्युच्छेत्र लग जाए या फिर यह मान के चलो कि लोहे का ब्लोक है इसमें बहुत सारे कि इलेक्ट्रोन है मैं इसके पास में चुम्ब यह चे लगा दूँगा तो यहां पर क्या होगी इसकी आंतरी कुझा में चेंजेज होंगे तो फिर भी हम लोग इसके आंतरी कुझा प्रफेक्ट कंडिशन में नहीं निखाल पाएंगे तो हम लोग बोलेंगे कि दूसरी condition यहाँ पर क्या हो गी हमारे पास कि तंतर बाहिये बलो से मुक्त होना चाहिए मतलब कि तंतर आपकी विल्गित अवस्ता में होना चाहिए वो दुनियादारी की मोमाय से अलग होना चाहिए मतलब समझे कि उसके आजपास में कुछ भी नहीं होना चाहिए तब अगर मैं उर्जा निकालू तब तो वो मेरे पास क्या होगी उसकी आंत्रिक उर्जा होगी पास समझे तो यहाँ पर मैं क्या बोल सकता हूँ कि तंतर बाहिये बलो से मुक्त होना चाहिए मुक्त होना चाहिए बताइए कोई दिक्कत आपको यहां तक आनुत्रिक उर्जा में अगर अब हम लोग इसके फॉर्मले की बात करें तो फॉर्मला हमारे पास क्या बन जाएगा हमारे पास फॉर्मला बन जाएगा और इसमें जितनी परकार की उर्जा है और भी बहुत सार परकार की उर्जाय हो सकती है ट्रांसलेशनल उर्जा हो सकती है वाइब्रेशनल उर्जा हो सकती है हमें उर्जाओं के बारे में पता ही नहीं तुम कितनी उर्जाओं को जोड़ूंगा यहां पर जोड़ी नहीं पाऊंगा अच्छा अब एक बाद दो formula देख के बताओ क्या आप किसी तंतर की निरपेक्स आंतरिक उर्जा का मान बता सकते हो क्या सोचो जरा तहान से ठीक है जो मैंने board पे लिखा है उसको देखो और एक बार इसके बार में सोचो क्या आप किसी तंतर की निर्पेक्स आंतरिक उर्जा के बारे में बता सकते हो क्या जल्दी से कमेंट सेक्षिन में कमेंट कीजिए क्या आप किसी तंतर की निर्पेक्स आंतरिक उर्जा के बारे में बता सकते हो क्या पताईए मेरे ख्याल से नहीं बता सकते क्यों नहीं बता सकते, धान से सुनना, गोल सर हमें पता ही नहीं इसमें कितने परकार की उरजाए हैं, हमें पता होगा तबी तो हम सबको जोडेंगे, जब हमें पता ही नहीं कितनी परकार की उरजाए हैं, तो हम कभी भी किसी तंतर की निरपेक्स आंतरिक उरजा का मान नहीं निकाल सकते तो बताइए आंत्र कुर्जा के बारे में कुछ पॉइंट्स यहां पर लिखना स्टार्ट कर देता हूं में तो मेरे ख्याल से आपको पता लगना लग जाएगा ठीक है कुछ पहला पॉइंट हमारे पास क्यों हो जाएगा कि तंत्र की तंत्र की निर्पेक्स निर्पेक्स का मतलब समझते हो ना निर्पेक्स निर्पेक्स मतलब एपसुलूट फिक्स मान निकाल पाना पॉसीबल नहीं है इसका एक फिक्स मान जैस सपोच करूँ मैं बोल दूँ कि यहां पर पांसो किलो जूल आंत्र कुर्जा है ऐसा नहीं बोल निर्पेक्स का मतलब होता है निश्यत या एबसूलूट मान, तो तंतर की निर्पेक्स आंतरिक उर्जा, आप देखों आंतरिक उर्जा को मैं IE से रिपरजेंट कर रहा हूँ, आप समझ जाना, आंतरिक उर्जा की गणना संभव नहीं है, इम्पोर्टेंट पॉइंट है, बहुत बार आप से MCQ में पूछा जा सकता है, आप से बूलेगा कि निम्ण में से कौन-कौन से कतन सत्ते है, आप कुछ हाटने पड़ेगे कौन-कौन से कतन सत्ते है, निर्पेक्स उर्जा की गणना संभव नहीं है, तो बताइए, मेरे ख्याल से आपको अब इस अवस्ता फलन होता है, बताओ, याद है क्या, हाँ, हमारे पास आंत्री कुर्जा कैसी फलन होती है, अवस्ता फलन होती है, क्यों, क्योंकि हमारे पास, हम थोटाएं बाद में आपको बताऊंगा कि आंत्री कुर्जा किस पर निर्पर करती है, तापमान और आईतन पर निर परिवर्थित होते हैं ,मतलब वो किस बेंट करते हैं, अवस्था पर परिवर्थित होते हैं अवस्था फलन है तो मैंने आपको बताया था कि जो भी अवस्था फलन होते हैं उनकी हम लोग कभी भी absolute value नहीं निकाल सकते ध्यान रखना इस बात को जो भी अवस्था फलन होते हैं उनकी हम लोग absolute निरपेक्स describes मान की गणना नहीं कर सकते तो हम लोग क्या करते हैं वहाँ पर फिर हम लोग वहाँ पर क्या निकालते हैं उनकी दोनों अवस्ता में जो मान में परिवर्तन हुआ तो हमेशा हम लोग क्या निकालेंगे वहाँ पर परिवर्तन की गणना करेंगे तो यहाँ पर अगर मैं इसके लिए फोर्मुला लिखू डेल्टा e बराबर हो जाएगा इसर e final पतलब बाद में आंत्री कुर्जा कितनी थी वो minus पहले आंत्री कुर्जा कितनी थी वो तो e final minus e initial कर दूँगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा आंत्री कुर्जा में परिवर्तन आ जाएगा यह formula केवल देखने का है इसको हम लोग कहीं काम में नहीं लेंगे कहीं भी numerical इस formula से solve नहीं होगा क्यों नहीं होगा क्यों आपको पता ही नहीं होगा final आंत्री कुर्जा कितन देता हूँ उसको जरा ध्यान से सुनना अब देखो यहां पर आपके पास दो कंडिशन बन सकती है दो कंडिशन क्या बन सकती है पहली कंडिशन मैं बोल सकता हूँ कि आपके पास if final ज्यादा हो जाए किस से e initial से मतलब समझे कि बाद में आंत्री कुर्जा ज्यादा हो गई पहले क्या है कम है तो बतो डेल्टा यहां से क्या आएगा जरा बताईए आप जल्दी से जल्दी से बताईए यहां से अब डेल्टा यहां से हो जाएगा धनात्मक क्यों हो जाएगा जरा ध्यान से देखो यह वाली वैल्यू पॉजिटिव में ज्यादा रहेगी और यह व मारे पास delta e positive होगा तो इसका मतलब क्या होगा आंत्रिकुर्जा में व्रद्धी हो रही है लिखना चाहो तो इसके नीचे लिख लेना कि आंत्रिकुर्जा में व्रद्धी होती है दूसरी कहान ही अगर मैं बात करूँ मेरे पास आ जाए दूसरी condition अब यह तो देखो मैंने प कि बताए कि अरे negative हो जाएका delta e सबस्रें आ बिल्कुल वह हो जाएगा आपके पास बड़ी वैल्यों हो जाएगी तो आवराल वैल्यू का आएगी वह कैसे हो जाएगी आपके पास negative आ जाएगी क्या तो आराम से कर सकते हो तो इसका मतलब क्या हुआ कि तंत्र की आंत्रिक कम ही होती है बताइए कोई दिक्कत यहां तक कोई दिक्कत है क्या मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए अगर आप उन्लोग यहां पर कुछ बाते और करें जैसे कुछ कि existem इंपरटेंड बाते हैं अब ज्यारा ध्यान से सुनते विए चलना है ठीक है इंपरटेंड बात है वो मैं बोल रहा हूं कि हमारे पास जो आंत्र कोरजा होती किसी भी तंत्र एंप्रेचर की फलन होती है धाट है वो ज्यादा इंपोरेंट है इसको statement base में भी पूछा जा सकता है तो अगर आप statement लिखना चाहो इसका तो वो भी लिख सकते हो statement में क्या बोलोगे कि तंत्र की आंत्रिक उर्जा आईतन तथा तापमान का फलन होती है अगर इसी को मैं बात करूँ इसके लिए address gas के लिए जी रध्यान से देखना address gas के लिए यह होती है E equals to F मलग केवल और केवल किसका फलन होती है तापमान का फलन होती है तो आईतन में परिवर्तन भी क्या हो जाएगा लगबग 0 ही तो होगा तो जब item में कुछ परिवर्तन होगा item में परिवर्तन ही नहीं होगा बताओ item पर निर्भर ही नहीं करेगी तो बताओ वहाँ पर वो किस में निर्भर करेगी केवल और केवल temperature पर depend करेगी तो यह लिख दिया, तो इसको भी जरा ध्यान से रखना, जो second वाला बना, वो किसके लिए बना है, second वाला बना है, उसको भी जरा लिख जरूर देना, क्यों हम लोग बोलेंगे, ये किसके लिए होगा, केवल, केवल, address, gas के लिए, address, gas के लिए, बताइए, कोई दिक्कत आएगी कि आपको यहाँ पर, मेरे क्याल से कोई दिक्कत नहीं आने चाहिए, ये जो equation बनी वो किसके लिए होगी, केवल और केवल, address, gas के लिए होगी, बात समझे हो, ठीक है, अब इसके बात देखो, हम लोग क्या calculate करेंगे, एक formula में आ address, gas के लिए, जब भी हम लोग delta e calculate करेंगे, वो कैसे calculate करने वाले है, अभी थोड़ा से derivation, इसमें मैं नहीं बता पाऊंगा, ये थोड़ा से lengthy derivation हो जाएगा, और mathematical derivation है, और वो आपके, अभी saligosophy का पार्ट भी नहीं है, वो आप जब हायरी क्लासिम जाओगे, ये एडव question मतले न, बिल्कुल यह आपको याद हो जाएगा, थोड़े टाइम में, अगर आप उस formula को बार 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 देखोगे न, easily आपको याद हो जाएगा, इसी formula से निकल के आता है, हम लोग बोलते हैं, कि यहाँ पर जो delta e होती है, वो इकल होती है, ncp delta, sorry, ncv delta e के इकल होती है ओके, तो आंतरी कुर्जा का ये वाला formula ध्यान अकना, इसी formula से हम लोग question को solve करेंगे, ये formula कुछ और भी याद दिला रहा है आपको, टेको जोरा ध्यान से, अरे qv के बराबर ही तो है ये formula, तो हम लोग बोल सकते हैं, कि delta e बराबर qv बराबर ncv delta t, तो बताए, कोई दिक आपसे दो case बनवाये जा सकते हैं, t2 greater than करके, डेको delta t है na, t2 minus t1, तो जब t2 बड़ा होगा, तब क्या होगा, और जब t1 चोटा होगा, जब t1 बड़ा होगा, तब क्या होगा, तो उसके बारे में आप देख लेना, उसमें कोई tension नहीं आगे, आप easily कर दोगे, जो बड़ हो, उसमें से क्या करना, आपको, minus करना है, और final आपको sign देखना है, तो delta e का sign आप देख लेना, जब भी delta e का sign धनात्मक आए, तो समझ लेना, आंतर कुर्जा में वर्दी होगी, जैसे मैंने अभी थोट ताम पहले बताया, और जब भी delta e का sign कैसे आए, negative आए, तो आप क् question है, जल्दी से पढ़िए और इसका answer comment कीजी, कितने बच worry answer देख आते हैं, जल्दी कीजी, जल्दी कीजी, जल्दी कीजी, अगर देखे आपको question अगर ध्यान से देखो, तो answer भी आपको इस question में दिख रहा होगा, answer कैसे दिख रहा होगा, तो ध्यान से देखो, यहाँ पर एक कोई तंतर था वो भी अवस्ता A पर था यहां से चलके वो कहां पहुंच गया अवस्ता B पर पहुंच गया फिर वो कहां पर आ गया अवस्ता A पर आ गया यह उपर वाला प्रोसेस तो उतकर्मनिय परक्रम से गया यहाँ पर उतकरमनी है था और जो उड़ा में हास हुआ वह 30 किलोजूल था यहाँ पर वो किस से आया इनुतकरमनी से आया और यहाँ पर अब उसने क्या पूछे कि आंत्रिकुर्जा में परिवर्तन बताईए तो जो आध्यान से सुनो, आंत्री कुर्जा कैसा फलन है आपके पास, अरे अवस्ता फलन है क्या, तो इसका मतलब क्या होगा, E final minus E initial होता है क्या, अब देरा बताओ, दोनों जगे, आपके पास final state भी same है, देखो, A से गया, B पर और B से कहां आ गया, वापस आ गया, A पर, त तो हमार पास जो आंत्री कुर्जा में परिवर्तान आने वाला है, वो भी कितना हो जाएगा, zero हो जाएगा, क्यों हो जाएगा, बात समझ में आई, तो आपसे ऐसे questions में खेला जा सकता है, उसके लिए तयार रहना, आप तयार इसलिए रहना, कि परकरम चाहे किसी भी परकर आप यह हो, अगर आपके पास अवस्ता सेम है, प्रारभिक अवस्ता और अन्तिम अवस्ता सेम है, तो मान के चलना वहां पर अवस्ता फ्लन हमेशा zero रहेगा, क्या बोलेंगे, कि अगर दोना अवस्ता यह सेम हो, तो अवस्ता फ्लन क्या रहेगा, आपके पास zero रहेगा, बताइए, कोई दिक्कत आपको इस question में, मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं हो निजी जी, अब हम लोग आगे चलते हैं, आगे हम लोग बात करते हैं, उस्मा के बारे में, उस्मा के बारे में आपने पहले भी बहुत बार सुना होगा, ठीक है, मैंने भी एक बार question दिया था हमबक के लिए, कि उस्मा और उर्जा में क्या संबंद होता है, या फिर क्या अंतर होता है दोनों में, गया था क्या, याद है सबको, हाँ, बहुत सारे बच्चों ने answer भी दिया था, बहुत अच्छी बात है, ठीक है, अब देखो, यहाँ पर अगर अगर आप लोग उस्म क्यूं से भी कर सकते हैं, तो tension मतले न, capital क्यूं आपके पास जहां भी लिखा हुआ दिख जाए, तो इसका मतलब क्या है, वो किसको represent कर रहा है, उस्मा को represent कर रहा है, अब सुनना देखो ध्यान से, यहाँ पर दो चीजे हैं, मैं एक बार आपको वापस से बता देता हूँ, ठीक है, जब भी हमारे पास energy का transformation होगा, किसका, जब भी हमारे पास क्या होगा, energy का विनी में होगा, उर्जा का विनी में होगा, यह दो तरीके से हो सकता है, या तो यह उस्मा के रूप में हो सकता है, या फिर यह हो सकता है, कारिये के रूप में, किसके रूप में हो सकता ह कारिये के रूपे, ध्यान से सुनना कि जब भी हमारे पास उर्जा का आदान परदान होगा तो वो हो सकता है केवल और केवल दो तरीके से, आपके जितना सलेबस में उसमें, केवल और केवल किससे हो सकता है, दो तरीके से, वो कैसे हो सकता है, एक तो हो सकता है, वो उस्मा के कारण हो सकता है दूसरा हो सकता है वो कार्य के कार अब देखो उस्मा और कार्य क्या है दोनों के दोनों ही energy के transformation मतलब उर्जा के विनीमे के mode है तरीके हैं कि इन तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं उर्जा का विनिम कर सकते हैं, तो मेरे क्याल से आपने एनरजी और उस्मा में बीच में जो अंतर था वो भी समझ चूक होगे, हाँ, बिलकूल हम लोग क्या बोलेंगे, कि उर्जा हमार पास क्या होती है, एक शम्ता होती है कि हमार पास कितना हम लोग कारिय कर सकते है हो सम्ता होती हैं मारों पास अफिर। 취onna कि वजह से एक जगह से दूसरे जगह क्या होती है इस्तनांतरित ओती है जैसे मैं बहल करूँ कि मेरे पास एक जग है वह गरम है अगर वा Academic तो ही तो मेरे को heat feel होगी, अगर मैं उसको touch ही ना करूँ, तो बताओ, उर्जा का भी निम में हो सकता गया, नहीं हो सकता, जैसे ही मैं touch करूँगा, तो क्या होगा, उर्जा, उची तापांदर से कहा जाएगी, निमने तापांदर की तरफ, मतलब किसकी form में जारी है, उस्मा मैं आपको देता हूँ, अगर आपको जब भी उर्जा और उस्मा में comparison करना हो ना, तो आप तो एक तो पैसे के बारे में सोचना, एक check के बारे में सोचना, पैसा और check, समझ रहो, कि check तो क्या है आपके पास उस्मा है और पैसा क्या है, उर्जा है, अब दोखो, आप चेक स कारणों करता है पैसा था उसको एक अकाउट से दूसरे आकांतर पहुंचाने का काम करता है अन्य कोई भी रीजन से अगर उस्मा का आपके पास क्या हो रहा है विचलन मत्रसुरिव क्या हो रहा है एक जिगे से दूसरे के आदान परदान हो रहा है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं कारे बोलते हैं तो अपन क्या बोलेंगे यहापर तापांतर को छोड़ कर तापांतर को छोड़ कर अन्य किसी भी कारण से अन्य किसी भी कारण से तो यहांपर मेरी ख्याल से इसलाइड में आपको Energy के बारे में जो दो मोड होते हैं उस्मा और कारे उनके बारे में एक Basic Introduction आपको मिल गया होगा कि हमारे पास जो उस्मा होती है वो किसके कारण फ्लो होती है तापांतर के कारण फ्लो होती है और तापांतर को छोड़ कर अन्य कोई भी कारण हो चाहे आईतन में परिवर्तन करके हो रहा हो चाहे दाब में परिवर्तन करके हो रहा हो उन सब के लिए हम लोग कौन जिमेदार होता है कारे जिमेदार होता है तो यहां से आपको एक बात clear हो चुकी होगी कि हमार पास अगर उस्मा की परिभासा हम लोग लिखना चाहें तो उस्मा की परिभासा क्या हो जाएगी उस्मा की परिवासा हो जाएगी आपके पास तंत्र तथा परिवेश के मध्य परिवेश के मध्य तापांतर के कारण तापांतर के कारण के कारण उर्जा विनि में. क्या कहलाता है आपके पास? उसमा कहलाता है. उसमा कहलाता है. प्रध्यान से सुना, वापसे में एक example दे रहा हूँ. सब्सक्रों, आपके पास एक system है, अभी इसका temperature पचास डिगरी चल्सियस है, मेरे पास एक दूसरा परिवियस है, बहार परिवियस है, तो बताओ क्या होगा, क्या आपके तंतर से उस्मा निकल निकल के कहां जाएगी, बार परिवेस में जाएगी, तो इसका मतलब यह हुआ, कि तंतर में से उर्जा निकल रही है, वो उस्मा के रूप में कहां जा रही है, परिवेस में जा रही है, बास समझे, तो यहां पर क्य होगा तापांतर के कारण आपके पास क्या होगा उर्जा का विनी में होगा अब इसके बारे में कुछ बाते कर लेते हैं हम लोग बाते क्या है सबसे पहले बताइए यह आपके पास अवस्ता फलन है या पत फलन है ध्यान से समझेए सोचिए और फिर बोलिए समझगे ना हमार पास यह क्या है पथफलन है क्यों मैंने बताया था आपको कि वोट दो ही है आपके पास जो किस पर निर्भर करते हैं पथपे निर्भर करते हैं एक तो कौन था कार यह था और एक कोन था उसमा था तो हम लोग simply बोल देंगे यह कैसा है पत्फलन पत्फलन होती है यह होता है जो भी आप बोलना चाहो तो अब देखो यहाँ पर यह पत्फलन हो गया दूसरी बात अगर मैं बात करूँ क्या यह extensive है यह intensive है यह थोड़ा से important है तो हम लोग क्या बोलेंगे इससर यह ना तो extensive है ना ही intensive है बहुत सारे बच्चे इसको extensive extensive बोले जा रहे थे ठीक है मैंने पहले भी comments आपके देखे थे जब first lecture मैंने इसके बारे में पूछा था तो यह मान के चलना कि हमारे पास उस्मा क्या है ना तो extensive है ना ही intensive है इसका कारण यह है कि उस्मा आपके पास tantra का property नहीं है और क्या है कि जब भी आप उसको touch करोगे तो surface पे होने वाली यह गटना है जब भी आप suppose करो किसी object को आप touch ही नहीं कर रहे तो वहाँ पर उस्मा का आधान प्रदान होगा ही नहीं किसी तंतर के अंदर उस्मा है तो वह story रहेगी हम लोग बोल सकते हैं कि यह क्या होती है surface की गटना होती है किसी तंतर की गटना नहीं होती है जैसे आइतन होता है ना आइतन क्या होता है तंतर का आइतन होता है सेम ऐसे उस्मा क्या होती है तंतर की गटना ना तो extensive है और ना ही intensive ये point important है ध्यान रखना वह सारे बच्ची इसमें confused होते हैं तो तयार है ना इस point के लिए हम लोग क्या बोलेंगे ये ना तो extensive है ना ही intensive गुण है आगे अगर हम लोग बात करें कि हमार पास जो भी ये उस्मा है इसका तंतर में वित्रण की बात करें कि तंतर में इसका वित्रण कैसे होता है तो हम लोग क्या बोलेंगे किसा तंतर में इसका वित्रण समरूप नहीं होता है या फिर मैं बोलू कि तंतर में उस्मा का हेंडल होता है कि जहाँ पर highs जादा हो ताक्मान जादा होगा तो हम लोग बोल सकते हैं कि तंत्र में कभी भी उस्मा का जो आपके पास फैलाव होता है या फिर जो Cup होता है वो सम्षभी नहीं होता इंस महात है त्रूघ के साथ साथ उसमा का वित्रण या फिर जो उस्मा का है उसका फैलाव या फिर उसकी intensity क्या होती जाती है कम होती जाती है next point अगर हम लोग बात करें यहां पर आप गार हम लोग आप देखते हैं कि उस्मा के बारे में किसने formula आपने जब आपको उस्मा धारिता दी हो तो उस्मा धारिता क्या होती है अरे C होती है ना तब वहाँ पर हम लोग कैसे calculate करते थे c delta t से calculate करते थे क्या दूसरी condition मैं बोलू कि आपको क्या दिया है आपको दिये visist उस्मा तो बताओ यहाँ पर भी क्यों निकालते थे कि हम लोग याद करो जोब उस्मा धारित हमेनी formula बताये थे तो क्या निकल क्या आता था वो वो आता था m s delta t जहाँ पर m क्या होता था दर्यमान होता था s क्या होती थी visist उस्मा होती थी और delta t क्या होता था ता पांतर होता था तीसरा अगर मैं बात करूँ तीसरा हमारे पास होता है जब molar उस्मा धारिता दी हो तो क्या होता था n c m delta t होता था क्या इस formula को फिर हम लोग दो जिगा देखते थे कि जब एक तो नियत दाब पर नियत दाब पर क्या हो जाता था QP हो जाता था और यह formula बन जाता था NCP delta T बन जाता था यह क्या हो जाता था आपके पास नियत item पर QV बन जाता था और यह हो जाता था n c v delta t हो जाता बताइए यहां तक आपको कोई दिक्तत है क्या यह formula मैंने पहले लिखवा दिये अब सारे formula एक जिगा आपको दिख रहे हैं तो इस page को तुछ ध्यान से पढ़ना ध्यान से लिखना हो सके तो copy के front page पे लिख देना कोपी के front page पे लिखने से क्या होगा कि आपको यह formula दिखते रहेंगे तो हमेशा आप इनको भूलने की probability आपके पास क्या हो जाएगी कम हो जाएगी तो चलिए हम लोग उस्मा के बारे में formula भी हमने देख लिए अब बताइए कोई दिक्तत है कि आपको यहाँ देख अब इसके बाद एक और चीज़ आती है हमारे पास उस्मा के बारे में उसको भी जरा देख लेते हैं वो क्या है वो है उस्मा के लिए चिन पढ़ना ली क्या होती है चिन पढ़ना ली कि ध्यान रखना आगे अब हम लोग numerical solve करने वाले हैं, numerical में जब भी हम लोग values put करेंगे तो हमेशा चिन के साथ values put करेंगे, क्यों put करेंगे, क्योंकि वहाँ पर हमारी जो गलती होने के chance वो zero हो जाएंगे, चिन बदला नहीं और answer गलत आएगा और वो आपको option में भी और वही टिक करके आओगे आप और आपका answer गलत होगा, तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा चिन पर्णाली को ध्यान से समझते हुए चलना है, और ध्यान से समझने के साथ साथ उसको use भी करना है, तो बिलकुल simple है चिन पर्णाली, IPS ने decide कर रखी है, तो उसको हम लोग ल और थो झाली को अउसोसित करेगा तो वह कैसी होगी, आपके पास वह होगी positive, और जब भी तंतर उसमा क्या करेगा, तो उसको हम लोग कैसे मान के चलेंगे, negative मान के चलेंगे, तो हम लोग बोल सकते हैं कि तंतर द्वारा अवसोसित उसमा कैसी होगी, धनातमक होगी, क्या अवसोसित उस्मा, ये कैसी होगी आपके पास, ये होगी आपके पास, धनात्मक्द, ओके, सेकेंड हम लोग क्या बोल सकते हैं, तंतर द्वारा, अब क्या होगा, अवसोसित दूसरे क्या होगा आपके पास, उत्सर्जनी होगा, तंतर द्वारा, उत्सर्जित, उत्सर्जित उस्मा ये कैसी आपके पास ये होगी negative तो ध्यान रखना आप तो इसको आपने बच्चमने पढ़ा होगा उस्मा छेपी और उस्मा सोसी आप उससे भी इसको ध्यान रख सेते हो उस्मा छेपी क्या होती थी उर्जा बाहार निकलती उस्मा सोसी मतलब उर्जा अंदर आती थी तो यह तो कुछ बेसिक बात थी हमने उस्मा के बारे में की, अब सेम ऐसे ही हम लोग वर्क के बारे में भी डिस्कस करेंगे, तो वर्क क्या होता है, अभी अभी मैंने आपको बता दिया, कि तापांतर को छोड़कर अन्य किसी भी कारण से अगर तंतर और प्रिवेस के उर्जा का विनी में हो रहा है, तो वो कोने कारिये है, कोने कारिये, किसके विज़े से उर्जा का विनी में होगा, कारिये के विज़े से, तो यहाँ पर बिल्कुल सिंपल सी इसकी डिफिनिशन में आपको लिख देता हूँ, डिफिनिशन क्या होगी, तापांतर को अन्य किसी भी कारण से हुआ उर्जा विनी में अब ये उर्जा विनी में कहा होगा तंतर और परिवेश में उर्जा विनी में कार ये कहलाता है क् unconscious टापांतर को छोड़ कर अन्य किसी भी कारण से हुआ उर्जा विनी में आपके पास क्या कहलाता है या आवस्ता फुलन होता है तो लिख दो जल्दी जल्दी ये कैसा फुलन होता है पत फुलन होता है पतव एक्स्टेंसिव या इंटेंसिव फिर से ध्यान रखना इसको ये ना तो एक्स्टेंसिव है ना तो एक्स्टेंसिव है और ना ही इंटेंसिव है इसके बारे में भी हम लोग सेम बात बोलते हैं जो उस्मा के बारे में बोलते हैं उस्मा के बारे में हमने क्या बोला था कि सर उस्मा तंतर की प्रॉपर्टी नहीं है सेम ऐसे ही कारिये भी तंतर की प्रॉपर्टी नहीं है कारिय क्या है आपका तंतर का गुण नहीं है यह क्या होती है surface पे होने वाली घटना है यह मान के चलना मैं बोलू कि यहां खड़ा-कड़ा मेरे पास 5000 जूल कारिय है उसका कोई मतलब नहीं है जब तक मैं करूंगा नहीं तब तक वो कारिय मेरे लिए कोई importance नहीं रखता सेम ऐसी यहां पर हम लोग बोलेंगे कि कारिय हमारे पास क्या है ना तो extensive है ना ही intensive है बात समझे आप सपोर्ट करो मैं यहां पर खड़ाऊ और मैंने बोल दिया 5000 जूल कारिय है मिरे पास तो आप काटके मिरे को आदा-दा करो तो आप बोलोगे कि sir आपका 5000 तो इधर कारिय च गटना है एक क्या बोलेंगे कि जो surface pressed पर होने वाली गटना है इसलिए हम लोग इसको बोलते ना तो यह आपके पास extensive है ना ही यह intensive फिर से बोल रहा हूं एक important point है ध्यान रखना इसको अब इसके बाद हम लोग बात करेंगे work के बारे में अब देखो जो work होता आपने पास दो परकार का हो सकता है ध्यान से सुनना work मतलब कारी है same way work हमारे पास क्या हो सकता है दो परकार का हो सकता है यह दो परकार का कौन-कौन सा हो सकता है एक तो हो सकता है non-pv work non-pv work एक होता आपके पास pv work कौन सा होता है pv work अब इसका अंतर क्या है वो छोटा सा अंतर है यह पीवी का मतलब कि आपके पास दाब और आईतन में परिवतन की वज़े से जो वर्क होगा उसको हम लोग क्या बोलते हैं पीवी वर्क बोलते हैं और यहाँ पर हम लोग क्या बोलेंगे कि दाब और आईतन में परिवतन की वज़े से नहीं जो होगा या फिर यहाँ पर बोले करने जो कारी होता है वहां पास क्या होता है गूटी इतन की विज़त sells Ce shallow मैं लिख सकता हूँ एक पुंचा जा सकता है हम लोग क्या बोलेंगे कि आ 사र में परीवर्तन आइतन में परिवर्तन आउशक होता है मतलब समझे कि अगर आपके आईतन में परिवर्तन होगा तो पीवी वर्क होगा अधरवाइज नहीं होगा बाच समझे दूसरा यहां पर हम लोग बोले कि यहां पर हम लोग क्या बोल सकते हैं आईतन परिवर्तन आवशक नहीं है, आईतन परिवर्तन आवशक आवशक नहीं है, बताइए, कोई दिक्कत आएगी आपको PV वर्क और non PV वर्क में लिखने में, इसका एक छोटा सा काम की बात जो अपने पास है उसको मैं लिख देता हूँ, च्योंकि साइकलिक प्रोसेस में कभी-कभी हमारे काम आती है, वो क्या होती है, जो हमारे पास W टोटल होता है, क्या बोला हमने, कि जो भी हमारे पास W टोटल होता है, यह किसके बराबर होता है, यह बराबर होता है, W PV वर्क प्लस W non PV वर्क के बराबर होता है, अगर इन दोनों को मैं जोड़ दूँ, तो म हम लोग calculate कर सकते हैं बाट समझे maximum time देखो क्या होगा अपने पास non PV वर क्या होने वाला है zero रहेगा अगर यह zero रहेगा तो अपने पास जो W total आएगा हो किसकी विक्वल आजाएगा WPV के विक्वल आजाएगा हाँ कहीं कहीं cases जैसे आएगे जहाँ पर हमार पास क्या होगा PV zero हो जाएगा और non PV zero नहीं होगा तो वहाँ पर हम लोग जो W total की बात करेंगे वो क्या किसके बात करेंगे non PV की बात करेंगे मेरे ख्याल से बात समझे रहो इस बात को इसके बाद बिल्कुल सिंपल सा है, जैसे हमने क्या बोला था, उसमा के लिए चिन परिपाटी बताईजी न, सीम ऐसी वर्क के लिए भी चिन परिपाटी बताते हैं, तो चिन परिपाटी क्या है, जरा ध्यान से सुनना, या फिर मैं बोलू, चिन पर्णाली, अब ये चिन प बोल रहा हूं लिख रहा हूं उसको ध्यान से देखना तंत्र द्वारा किया गया कारिये किया गया कारिये एक सेंटेंस ओ लिख रहा हूं में थोड़ा सा लिख रहा हूं उसको देखे फील करने की कोशी करो कि हो क्या रहा है तंतर द्वारा किया गया कारी है, दूसरा में बोलू, तंतर पर किया गया कारी है, अब जरा बताओ, मैं यहाँ पर बोलू, आपके पास दो लाइने, तंतर द्वारा किया गया कारी है, और तंतर पर किया गया कारी है, अब इसको जरा ध्यान से देखो, देखो, मेरे को possibility क्या होती है मैं क्या करूँ कहीं पर भी या फिर कोई मेरे को उठा के लेकर जाए और पहाड पे ले जाके छोड़ दे अब बताओ किस ने काम किया किसी दूसरे आद्वी ने या फिर मेरे अलावा जो भी होगा परिवेस ही तो होगा तो परिवेस ने मेरे उपर कारिये किया और मेरे को उठा के काम भेज दिया पहाड पे छोड़ किया गया बताओ यहाँ पर दोनों बाते समझ में ही क्या मैं बोलों तंतर द्वारा किया गया कारिये जब मैं खुद मैं तंतर हूँ मैं खुद कारिये करूँगा तो वो क्या होगा तंतर द्वारा कारिये होगा दू कार यह होगा ना, वो हम लोग कैसे लेके चलेंगे, negative लेके चलेंगे, कैसा लेके चलेंगे, negative, जब भी तंतर काम करेगा, उसको हम लोग कैसा लेके चलेंगे, रिनातमक लेके चलेंगे, ध्यान रखना यह बात को, okay, physics में just उल्टा होता है, तो physics में मत भहे जाना, भैं फिर स द्धनात्मक लेकर चलेंगे तो मेरे खियाल से बातें आपको समझ में आ रही होगी चिन परनाली आप समझ चूकि यह होँ, इसके लिए चिन परनाली बात कर लिए हम नहीं है, वर्क के बारे में चिन परनाली ग्याद देख लिए, अच्छा, अब हम लोग आगे देखते हैं कारिये की गरना थोड़ा सा important है ध्यान से समझना ओके मैं simple formula आपको बताऊंगा कारिये की गरना हम लोग कैसे करते हैं उसके लिए एक थोड़ा सा piston वाली assembly है उसको समझने की कोशिश करना मैं बोल रहा हूँ कि आपके पास एक piston है पिस्टन दो जानती हूँ ना लास्ट लेक्षिर में पिस्टन है अब इस पिस्टन में क्या भरा हुआ आपने गैस भर रखिये यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा अच्छी से ड्रोग भी कर देता हूँ यहाँ पर क्या भर रख आपने इसके अंदर गैस भर रखिये अब बताओ यहाँ पर दो पोसिबिलिटी है क्या पहली पोसिबिलिटी तो क्या है एक तो आपके इस पिस्टन की उपर डाब लग रहा है किस कौन सा वाला पी गैस लग रहा है ओके दूसरी पोसिबिलिटी लग रहा है, P external लग रहा है नहीं लग रहा है अब बताओ मैं आप से बोलू एक अगर gas का दाब ज़ादा हो गया, किसका दाब ज्यादा हो गया, बताईздए क्या होगा या piston बहार की चरब मूझ करेगा क्या beautiful अन्दर की तरब मूझ करेगा Ottawa도 st किया हुआ उसको जिरा ही ध्ยान से देखना जब भी psychopath जा रहा है है तो किया गेस भार फैल रही है क्या तु जिस फैल सक बोलते हैं परशार तो अब देखो जब भी गैस फैले的 की फिस्टन बाहर की तरफ जाएगा तो रखारिय का बोलेंगे परसार तो देखो दो बाते मैंने यहां पर बोली एक तो परसार कारिये और एक संपीडन कारिये क्या दोनों वर्ड्स का मतलब समझे क्या बहुत बार बच्चे इसी में कन्फ्यूज होते हैं किस तर परसार कब होगा संपीडन कब होगा दिमाग में नहीं आती बाते हैं ओके तो यहां पर मैंने क्या बोला कि परसार कब होगा जब गैस फैलेगी तब हमारे पास क्या होगा प्रसार होगा और जब गैस पाक पास पास में आएंगे संकूचित होंगे उसको बोलेंगे संपीडन तो यहां पर देखो अगर पिस्टन बाहर की तरफ निकल रहा है तो कि यहां तक मेरे ख्याल से कोई दिक्त नहीं होगी तो अब जरह यहां पर देखो मैं इसके बार में जल्दी से एक फॉर्म्लाब को बता देता हूं कि देखो मैं बिल्कुल चोटा सा पिस्टन भार गया मैं बहुत फोटा सा पिस्टन भार गया वाँ rigor dw कारिय उसको करना पड़ा छोटे-छोटे कारिय की हम लोग बात करते हैं फिर हम लोग क्या करेंगे जब जिस range में calculate करना हो उनका समाकलन कर देंगे तो सब को जोड़ देंगे तो मार पास क्या जाएगा पूरा का पूरा कारिया आ जाएगा तो मैं बोल रहूं कि dx विस्ताप कार्ये कार्ये हुआ वा समझे कितना विस्तापित किया अप तंत्र को dx विस्तापित किया अब बताओ का य巧 चुणते लिग्स उ 쪽 होता है अरे बाकि इन्टू विस्तापनी तो का रिये है यादे नहीं बिल्कुल होता है मैं यहां से क्या लिखता हूं अब लोग यहां सरे dw is equals to क्या लिखेंगे f dot dx ज़रा ध्यान से बताओ ITAC ने क्या बोला minus लेके चलेंगे कि यहाँ पर इसको मैं थोड़ा सा और explain कर देता हूँ यहाँ पर देखो जैसे piston बाहर की तरफ जाएगा कौन काम कर रहा है गैसी तो काम कर रही है तो आपके पास यह कैसा आने वाला होगा minus आएगा बाच समझे ठीक है दूसरा आप देखो यहाँ पर क्या करना है यह तो हो गया मेरे पास force into dx अब बताओ pressure equals to क्या होता है force by area होता है क्या अरे होता नहीं होता अगर मैं इसको यहाँ ले जाओ तो बताओ force equals to कितना हो जाएगा pressure into area हो जाएगा क्या समझे इस बात को यह area किसका होगा piston के unupressed card का च्हित्रफल होगा बाच समझे किसका होगा piston के unupressed card का च्हित्रफल जैसे value में यहाँ पर put करता हो तो पताओ यह क्या बन जाएगा यहाँ पर आपके पास यहाँ पर बन जाएगा dw is equals to हो जाएगा minus p उसाथ में क्या रहेगा a उसाथ में क्या रहेगा dx पताओ यह यही बनेगा गया तीनों क्या रहेंगे मेरे पास multiply में यहां पर आपके पास है यह A है जरद ध्यान से देखना इसको यह आपके पास क्या है A, confuse मत हो ना, P, minus P dot A dot Dx, यह तो बना ठीक है, अब एक बात दता हो, यहां पर जो भी मेरे पास कारिये होगा, क्या वो बहाइए बल के विरुद्धी हो रहा है क्या कारिये, तो ध्यान तो यहां पर pressure क्या होगा, external होगा, दूसरी कहानी और सुनो, आपके पास इसका छेत्रफल भी है, यह कितना विस्तापित हुआ वो भी है, तो छेत्रफल गुणा जो length है आपके पास, अगर वो आजाए, दोनों को गुणा कर दूँ, तो क्या वो item बन जाती है क्या, मैं ऐसे ही, आपको piston का छेत्रफल पता है, कितना विस्तापित हुआ, dx विस्तापित हुआ, वो आपको पता है, तो इन दोनों को अब मैं क्या लिख सकता हूँ, जैको मैं यहां पर highlight करके बोल देता हूँ, कि इन दोनों को मैं क्या लिख सकता हूँ, जल्दी से बताओ, इन आपके पास समाकलन है अगर इसको हटाना है तो sorry इसको मेरे को complete करना है मैं एक range में निकालना है तो क्या समाकलन कर दूँ तो यहाँ पर इसका समाकलन करना पड़ेगा यहाँ पर देको P external भाहिये दाब आपके पास क्या रहेगा नियत रहेगा तो यह तो बहार आ जाएगा औ जैसे समाकलन करूँगा W कारिये का जो हम लोग समाकलन करते हैं तो हमार पास आता है एक निर्पेक्स मान आता है कि उस पत के दोरान कितना कारिये हुआ है तो यहाँ तो यह तो क्या बन गया मेरे पास W बन जाएगा यहाँ पर क्या बन जाएगा minus P external अब कहां से कहां विस् होने वाले ना बिल्कुल simple वाले की बात कर रहूं मैं वो सारे के सारे किस से सोल होंगे इसी formula से सोल होंगे ओके तो यहाँ पर कौन-कौन क्या-क्या है उसको भी जरा mention कि लिए डबलू तो क्या हो जाएगा आपके पास कारिये हो जाएगा P external क्या हो जाएगा बहाये दाब ह हो जाएगा और डेल्टा वी क्या हो जाएगा आईतन में परिवर्तन हो जाएगा बताइए यहां से आप कारिये की calculation कर सकते है क्या कर सकते हो ना आप देखो इससे related कुछ आपके पास बनेंगे बाते भी उनको भी मैं आपको बताता हूँ आप देखो कारिये को हम लोग तीन जगे कुछ conditions है work की उसको भी हम लोग देख सकते है work की तीन condition है P external के बारे में बता रहा हूँ जो ध्यान से देखो आपके पास यहां पर जो P external आया ना इसके बारे में बात करा रहा हूँ बा बताओ यहां पर जो W का formula बनेगा वो क्या बन जाएगा बिल्कुल simple अभी जो आप पढ़के आये थे वो ही बन जाएगा कि यह कोई भाईये दाब है उसके विरुद अगर कोई कारिये हो रहा है तो हम लोग formula क्या काम में ले सकते हैं W equals to minus P external delta V को हम लोग काम में ले सकते है बाद समझे दूसरी कहानी अगर मैं बात करूँ कि आप यह जो भी कारिये करवा रहे हो खुले पातर में करवा रहे हो कहां करवा रहे हो खुले पातर में अब बताओ खुले पातर का मतलब क्या हुआ दाब नियत हो गया क्या और भाई यह दाब कितना हो जाएगा खुले पातर में तो बता यह P external कितना हो जाएगा 1 ATM हो जाएगा क्या अगर यह 1 ATM हो गया तो W equals to कितना हो जाएगा तो P external तो हो गया 1 ATM तो यह किसके को इकल हो जाएगा minus delta V के बराबर ही हो जाएगा क्या तीसरी condition आपसे पूँची जा सकती है important है वो क्यों कि जब आप कारिये जो भी आपके पास परसार कारिये हो रहा है वो निर्वात में हो जाए अब बतो निर्वात में दाब कितना होता है 0 होता है अब यह कैसी हो सकते है उसके लिए condition में बताता हूँ, आपके पास एक piston है, ठीक है, बिल्कुल piston है, और इसके चारो तरफ परिवेस में आपने क्या create कर दिया, निर्वात क्रिएट कर दिया, निर्वात मतलब यहाँ पर pressure कितना हो गया, 0, तो क्या यहाँ पर फ्रीली मूव हो जाएगा, क्या आपका जो कारिय हो रहा, वो निर्वात में हो रहा है, या फिर आपको बोला जाए सकता है, जो piston है, उसका free move हो रहा है, मतलब जो आपके वास परसार है, वो कैसा है रहा, सवतंतर परसार हो रहा है, तो दो word बोले मैंने उनको ध्यान रखना, एक बोला, सवतंतर परसार, तो दोनो P external अगर 0 हो गया, तो W बरावर कितना हो जाएगा, अरे P external 0 हो गया, तो W कितना हो जाएगा, 0 हो जाएगा क्या, तो ये कुछ important conditions है, इनको जरा ध्यान रखना, अब चलिए हम लोग करते हैं, works related कुछ questions की practice करते हैं, जिनसे हमार पास कुछ clarity आएगी, हाँ, साथ ही साथ में आपको एक DPP भी मिल जाएगी, तो उसको भी आप अच्छे से solve करना, works related कुछ questions आने वाले हैं, तो चलिए हम लोग बात करते हैं, DPP में, sorry, कुछ questions की बात करते हैं, question क्या आपके पास, अच्छा उससे पहले चलो, एक छोटा से topic रहा है अपने पास, unit of energy, energy की units क्या क्या होती है, उनको भी जरा देख लेते हैं, सबसे पहले मैं बात करता हूँ, SI unit की, SI unit, जो SI unit होती है energy की, वो क्या होती है आपके पास, joule होती है, क्या होती है, joule होती है, ठीक है, जो CGS unit होती है, वो क्या होती है, CGS unit होती है, आपके पास होती है, क्या होती है, arg, और दोनों में अगर मेरे को संबन निकालना हो, तो मैं बोलता हूँ, 1 joule is equal to that, 10 to the power 7, arg के equal, बताइए, यह याद था आपको पहले से, मेरे ख्याल से आपको पहले से याद होनी चाहिए, चीज़े, क्यों आप physics में भी यह बात है, बहुत अच्छे से पढ़ चुके हो, और आपको अब तक तो याद हो जानी चाहिए, कि 1 joule आपके किसके बराबर होता है, कि 10 to the power 7, arg के बराबर होता है, बताइए, कोई दिक्कत आएगी यहाँ तक, मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं चीए, थर्ड जो सबसे ज़्यादा important है, उसकी मैं बात कर रहा हूँ, हमारे पास होगा 1 ATM लिटर, किसमें आएगी आपके पास energy की unit, ATM लिटर में आएगी, अगर इसको जूल में convert करना हो, तो मेरे को गुणा करना पड़ेगा, 101.3 जूल से गुणा करना पड़ेगा, बात समझे, पतले किसके बराबर होगा, 101.3, जो भी ATM लिटर में आपके पास value आए, उसको किस से गुणा करवादो, 101.3 से गुणा करवादो, 100.3 से, अब देखो काम की बात, काम की बात यह है, कि आपके पास चाहे बार लिटर हो, चाहे आपके पास ATM लिटर हो, अगर आपको उसको जूल में convert कराना है, तो आप तो हमेशा 100 से गुणा करवादा, क्योंकि यहाँ पर देखो बहुत छोटा सा अंतर है, तो उससे ज्यादा फरक नहीं पड़ेगा, अपना लगबग आंसर आ जाएगा, लेकिन ध्यान अगना, अगर कहीं subjective question कर रहे हो, तब आपको बिल्कुल exact value से गुणा करवाना है, अगर कहीं आप MCQ कर रहे हो, जो options वाले question है, वो कर रहे हो, तो वहाँ पर आप क्या करोगे, दोनों को आप किस से गुणा करवा सकते हो, सो से गुणा करवा सकते हो, आप आराम से value बता सकते हो, बताए, units आपको पहले से याद होगी, लेकिन हाँ, एक summary के तोर पे मैंने आपको यहाँ पर लिखवा दिये, क्यों अभी आगे आने वाले जो questions होगे, उन्हें unit conversion भी होने वाला है, और मेरे को पता आप गलती क्या करोगे, वो question आने के तब आएगा, तब मैं बात करूँगा आपसे, चलिए, आगे चलते हैं, हम लोग एक question पर चलते हैं, निर्वातित बलब, अब देखो कहाँ पर है, vacuum आ गया है, इसीज़ का ध्यान करना निर्वात आ गया है, निर्वातित बलब में परवेश कराते हैं, बात समझे, तो इसका मतलब यह हुआ, मैं first question की बात कर रहा हूँ, कि आपके पास क्या था, कि आपके पास पहले गैस एक बलब में रखी हुई थी, मैं बोलू कि यह मेरे पास बलब है, ओके, अभी इसका जो कितना था, 10 लिटर था, और जो प्रेशर था, वो 180 अम था, अभी इसको कहाँ छोड़ दिया, इसको छोड़ दिया, एक निर्वातित बलब में, मतलब भाईयदाब आपके पास कितना हो गया, अरे, P external कितना हो गया, 0 हो गया क्या, तो बताएए, अगर भाईयदाब 0 हो गया, तो यहां से जो W आने वाला है, वो कितना हो जाएगा, 0, निकाल सकते हो गया, डबलू, अरे, जब भी आपको निर्वात बोलेगा, तो W निकाल सकते हो, अब आपर हम से, बिल्कुल निकाल सकते हैं, तो पहले वाला क्वेशन बिल्कुल सिंपल सा था, आपको बस एक वर्ड को ध्यान देना था, अगर आपने इस वर्ड को पकड़ लिया, तो आप एजली क्या बता सकते हैं, इसका अंसर बता सकते हैं, इसके बता सकते हैं, एक ATM इस्तरवाइवंडिल दाब के विरुद, जो काम की बात बोल दी, उसने पहली लाइन में, क्या बोल दिया, कि जो बहाई ये दाब है ना, वो कितना है आपके पास, एक ATM, उसके विरुद जो भी कारिय हुआ, एक मोल गैस को एक लिटर आइतन से, पांच लिटर आइतन तक परसारित किया गया है, पतलो आइतन क्या गया है, यहाँ पर बढ़ाया गया है, तो यहाँ पर उसने क्या पूछा है, कारिय पूछा है, तो बी को भी जड़ा calculate कर लो, पी external तो कितना हो गया, जल्दी से बता दो, पर इसर, पी external तो हो गया, 180, वी टू कितना हो गया, वी टू हो गया, पांच लिटर, वी वन कितना हो गया, वी वन हो गया, एक लिटर, कितना हो गया, एक लिटर, तो डबलू बराबर बताओ, माइनस पी external, डेल्टा वी, तो डेल्टा वी क्या होता है, वी टू माइनस वी वन होता है, बिल्कुल होता है, तो क्या आजाएगा आपके answer, बिल्कुल मार रही है, यहाँ पर प्रसारित, आइटन तक प्रसारित क्या जा रहा है, मतलब गैस क्या करिए, piston को बाहर धका मारी है gas काम कर रही है और जब भी gas काम करीगे तंतर कारी करेगा तो कैसा आएगा आपके वास negative आएगा बताएए इन दो question दोनों छोड़ी-छोड़ी questions भी कोई दिक्कत आपको मेरे खाल से कोई दिक्कत नहीं होने चाहिए next question के हम लोग बात करते हैं थोड़ा सा अच्छा question है अब उसको जरा देद्याको ध्यान से समझना ये बोल रहा है कि 27 डिग्री Celsius पर oxygen gas के 10 mole 5 liter cylinder में उपस्तित है बिल्कुल सही बात हम लोग लिख लेते हैं कि हमारे पास जो volume cylinder का वो कितना है 5 liter है mole है वो कितने है mole कितने है आपके पास पताइए अरे 10 mole है क्या बिल्कुल है अच्छाने करिशाओ के कारण चिदर में से gas volume मंडल में निसकासित हो जाती है अब देखो चिदर क्या हुआ आपका gas cylinder leakage हो गया तो बाहिये दाब कितना हो गया चल्दी बताओ अरे 1 ATM हुआ ना तो 1 ATM के विरुदी तो gas बाहर निकल रही है बिल्कुल इस point को पकड़ ले ना यहाँ पर cylinder खाली हो जाता है यदि volume मंडल ये दाब आप देखो इसने बता भी दिया volume मंडल ये दाब कितना है 1 ATM है तो कारिय की गणना कीजिए ये क्या पूछा है कि कारिय आपसे पूछा है अब जरा देखो बायद आप तो इसने बता दिया कितना बता दिया 1 ATM प्रारंभिक आयतन भी इसने बता दिया V1 कितना बता दिया 5 लिटर अब क्या इसने V2 बताया है क्या नहीं बताया तो V2 calculate करने के लिए हमें देखो R दिया है मतलब इसका मतलब क्या सोचना पड़ेगा अपने को address gas samigand के बारे में सोचना पड़ेगा अब जरह बताओ address gas samigand क्या होती है PV equals to nRT होता है क्या बिल्कुल होता है अगर मेरे को यहां से V2 calculate करना है तो V2 क्या हो जाएगा nRT divided by P हो जाएगा अब n कितने थे 10 mole थे multiply by R की value कितनी आई 0.083 multiply by temperature 27 degree Celsius मतलब कितना 300 Kelvin हो गया क्या बिल्कुल हो गया तो temperature हमें साब लोग किसमें रखोगे SI unit में रखना तो इसको Kelvin में बदलने के लिए क्या करूँगा 213 में जोड़ दूगा तो कितना हो जाएगा 300 बटे में क्या आएगा आपके बाद दाब आएगा और दाब कितना है 180 में क्या भाई ये दाब बिल्कुल है तो इसको जरा solve करो देगा ये कितना हो रहा है V2 equals 2 देखो कितना आगया आपके पास V2 249 लिटर आगया क्या बिल्कुल आगया तो अब बताओ आपके पास V2 आगया V1 आपके पास है तो W equals 2 क्या होता है minus P external delta V होता है क्या delta V क्या होगा V2 minus V1 तो W equals 2 कितना हो जाएगा minus 1 multiply by V2 कितना आपके पास अरे 249 है क्या बिल्कुल है तो ये कितना हो गया 249 minus V1 कितना था 5 था तो जड़ा बताइए इसमें से इसको minus कीजिए तो W equals 2 कितना हो जाएगा minus ये कितना हो जाएगा 244 ATM liter बताइए क्या आपने W calculate कर दिया है क्या अरे किया नहीं किया तो अब आपको एक DBP मिलेगी उसको आप आराम से solve करना उसके बाद मिलते हैं हम लोग next lecture में next lecture में हम लोग किसके बारे में बात करेंगे इसी से एक chapter से related कुछ हम लोग बात करेंगे आगे चलके कुछ questions आएंगे साथ-साथ में हम लोग उसमागती के पर्थम नियम से related कुछ questions करेंगे और वहाँ पर वबार के कैसे calculate करते हैं उनके बार में हम लोग calculate करेंगे तो तब तक के लिए okay bye मिलते हैं next lecture में पढ़ते रहिए आराम से बिलकुल tension free होके हसते वे पढ़ते रहिए करेंगे